कुंभ राशि, क्या क्या लिखा है आपके नसीब में। तेरह से उन्नीस जून के बीच प्यार, पैसा और सुख सब कुछ मिलने वाला है। नमस्कार दोस्तों, जय भोलेनाथ। दोस्तों तेरह जून से लेकर उन्नीस जून के बीच ये जो सात दिन हैं आपके लिए वाकई बहुत ही खास साबित होने वाले हैं। इन दिनों में आपको प्यार, पैसा और सुख सब कुछ मिलने वाला है, तो उसी के बारे में यह वीडियो होने वाला है। विस्तार से इस वीडियो में हर एक बात को समझेंगे। इसमें इंपॉर्टेंट बातें कैसे रहेगी, आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है, धन राशिफल, लव राशिफल, करियर राशिफल और आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा, सभी बातें विस्तार पूर्वक इस वीडियो में चर्चा करेंगे। इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह राशिफल के रिलेटेड वीडियोज आपको हर रोज देखने को मिले। तो चलिए बिना गवाए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में। दोस्तों सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातों के बारे में जान लेते हैं। रचनात्मक शौक आपको सुकून का एहसास कराएंगे। अपने धन का संचय कैसे करना है यह हुनर आप सीख सकते हैं और इस हुनर को सीखकर आप अपना धन बचा सकते हैं। गैर जरूरी चीज़ों पर रुपए खर्च कर आप अपने जीवन साथी को नाराज कर सकते हैं। कोई आपको प्यार से दूर नहीं कर सकता। रात को जीवन साथी के साथ खाली वक्त बिताते समय आपको लगेगा कि आपको उन्हें और भी वक्त देना चाहिए। आज से पहले शादीशुदा जिंदगी इतनी अच्छी कभी नहीं रही। छात्र जिस विषय में कमजोर है उस विषय के बारे में अपने गुरु से बात कर सकते हैं। गुरु की सलाह आपको उस विषय की जटिलताओं को समझने में सहायक होगी। आर्थिक स्थिति में जबरदस्त सुधार आएगा। आप सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर रहेंगे। सरकारी कर्मचारियों को बड़ी मात्रा में लाभ मिलने की उम्मीद बन रही है। आप अपनी मेहनत के बल पर कठिन से कठिन काम पूरे कर सकते हैं। दोस्तों के साथ मिलकर नया व्यापार शुरू करेंगे जो आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। प्रेम जीवन में खुशियां बनी रहेगी। आप अपने प्रिय से दिल की बात शेयर कर सकते हैं। आपको कुछ चौंकाने वाली बातें भी पता चलेगी, लेकिन चिंता ना करें, सब अच्छी खबरें होंगी। जिन कई चीज़ों के लिए आप लंबे समय से कोशिश कर रहे थे पूरी होने वाली है। जिन कोशिशों को आप अपनी ओर से व्यर्थ मान चुके थे वे अंत सफल होंगे। इसलिए दोस्ती और परिजनों के साथ खुशियां बनाएं। हो सकता है कि उनके पास भी आपको सुनाने के लिए कुछ अच्छी खबरें हो। दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको कौन से बातों का ध्यान रखना है उसके बारे में।
दोस्तों, गाड़ी चलाते समय सावधान रहें। दिन बहुत लाभदायक नहीं है, इसलिए अपनी जेब पर नजर रखें और ज़रूरत से ज़्यादा खर्च ना करें। आपके बच्चे के पुरस्कार वितरण समारोह का बुलावा आपके लिए खुशनुमा एहसास कराएगा। वह आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेगा और आप उसके जरिए अपने सपने भी साकार करते हुए अपनी आंखों से देखेंगे। सच्चे और पवित्र प्रेम का अनुभव करें। आप सारे रिश्तों और रिश्तेदारों से दूर होकर अपना दिन किसी ऐसी जगह पर बिताना पसंद करेंगे जहां जाकर आपको शांति प्राप्त होती है। आप वैवाहिक जीवन का असली स्वाद चख सकते हैं। अपने भविष्य की योजना बनाने के लिए बिल्कुल उपयुक्त दिन है, क्योंकि आपके पास आराम के कुछ लंबे होंगे। लेकिन अपनी योजनाओं को व्यवहारिक रखें और हवाई किले ना बांधें। दोस्तों, अब बात करते हैं किस तरह से प्यार, पैसा और सुख सब कुछ मिल जाएगा उसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, इस सप्ताह में जो लोग प्यार में नए हैं, रिश्ते में जो कि नए हैं, उनमें अच्छा खासा पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिल सकता है। अपने लव लाइफ से, जीवन साथी से अच्छा रिस्पांस मिलेगा, इससे आप और भी नज़दीक पाएंगे। रोमांस सुख भी मिल सकता है। साथ ही साथ जो लोग नया बिजनेस फिलहाल ही डाल चुके हैं उनको भी अच्छा खासा प्रॉफिट इस सप्ताह में होता हुआ आप देखेंगे। साथ ही सुख भी आपको अच्छा खासा मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं trending rashifal की स्पेशल सर्विस के बारे में। दोस्तों, इस सर्विस के तहत आप अपने जीवन में आ रहे सभी प्रॉब्लम परेशानियों का समाधान घर बैठे पा सकते हैं। दोस्तों, प्रॉब्लम चाहे कैसी भी हो, परेशानी चाहे जैसी भी हो, आप घर बैठे हमसे संपर्क कर सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार और कुंडली के आधार पर आपके सभी प्रॉब्लम परेशानियों का समाधान किया जाएगा। तो हमसे संपर्क करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें अथवा व्हाट्सएप मैसेज करें, हमारी तरफ से रिप्लाई झट से मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्तों, लंबित पड़े बिल और उधार चुका देने का दिन है। आप कुछ निवेश करेंगे, इससे आपको लगेगा कि अपने भविष्य में आमदनी के कुछ उपाय कर लिए। हालांकि जल्दबाजी में कोई भी आर्थिक फैसला नहीं करे, संभल कर कोई कदम उठाएंगे तो ही अच्छा होगा। आप अपने कार्यक्षेत्र में कुछ भ्रमित हैं और काफी समय से कुछ प्रश्न आपकी परेशानी आप बढ़ा रहे हैं। आज इसका हल आपको नजर आ सकता है। आप इस विचार पर अडिग रहें और समाधान निकलने की कोशिश करें, चाहे वह कितना भी अटपटा या अजीब हो लगे। अगर आप कुछ जोखिम लेंगे तो आपको अत्यधिक लाभ होगा जो आपने सोचा भी ना होगा।
तो दोस्तों, करियर राशिफल की बात करें तो आप पाएंगे कि आपके करियर में आपके लिए बहुत सी आश्चर्यजनक बातें छिपी हुई हैं। कोई आपकी कार्य क्षमता को जांच रहा है और आपसे बहुत प्रभावित भी है। आपको कोई नई नौकरी का निमंत्रण मिल सकता है। इस मौके का लाभ उठाकर आप अपने करियर को और आगे बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, लव राशिफल की बात करें तो आप थोड़ा निराशा और उदास अनुभव करेंगे, क्योंकि आपने जिसे दिल दिया उसने उसका अनुकूल उत्तर नहीं दिया। आपको उससे मना नहीं करना चाहिए, पर जिस गर्मजोश, उमंग और जल्दबाजी की आपको उससे आस थी वह नहीं मिली। धीरज रखें और अपने जज्बातों पर लगाम लगाएं, सफलता जरूर मिलेगी। अगर मौजूदा संबंधों में वो अपमान आप महसूस नहीं कर रहे हैं तो भी अपने मन को सकारात्मक रखें। आपका साथी अपनी प्रेमी की भावनाओं को उसी तरीके से व्यक्त नहीं कर रहा है जिस तरह से आप व्यक्त करते हैं। यह समय किसी को चोट पहुंचाए बिना आगे बढ़ने का समय है। आप लोगों से मिले, समारोह में जाएं और हो सकता है कोई साथी आपको मिल जाए जो आपके दिल को समझेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। अच्छी सेहत पाने के लिए अगर आपने जिम जाने का विचार कर लिया है तो पहले चिकित्सक की सलाह लेना ना भूलें। उसकी सलाह आपको निर्देश ही नहीं करेगी, बल्कि आपको उन व्यायाम को करने के लिए सचेत भी करेगी जिससे आपको नुकसान पहुंच सकता है। आप पौष्टिक और संतुलित भोजन लेना शुरू कर दें, इससे आपको फायदा जरूर होगा। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से आपका जो कि कुंभ राशि भविष्य रहने वाला है। दोस्तों, वीडियो सच में अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करेगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के संग शेयर करेगा और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।